आज की वीडियो होने वाली है स्पेशल चटोरों के लिए। Hey guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बढ़िया होंगे और हम भी यहाँ पर बहुत बहुत बढ़िया है। और मौसम आप देख लो, इतना प्यारा हो रखा है ना, जिसकी कोई हद नहीं। तो मेरे दिमाग में आई एक आइडिया कि चलो आज मेरे को बहुत क्रेविंग हो रही है कुछ खाने की, चलो कुछ चटपटा सा बनाती हूँ।
तो यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया मेकिंग। तो मैंने ना चार पांच मीडियम साइज़ के जो आलू थे उनको बॉईल कर लिया था। अब ना हमें इसको एक मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेना है, बिल्कुल इस तरीके से जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। और इसका एक डो रेडी कर लेना है कुछ इस तरीके से, बिल्कुल स्मूथ। और यहाँ पे जो हरी मिर्च मेरे पास थोड़ी चॉप की भी रखी थी तो वो हरी मिर्च मैं यहाँ पे ऐड करूँगी। थोड़ी ना रेड मिर्च भी आ गई इसमें, क्योंकि हरी मिर्च रखे रखे ज़्यादा टाइम रहे तो फिर रेड हो जाती है, तो कुछ ऐसा ही था। थोड़ा सा मेरे पास धनिया पड़ा हुआ था तो उसको भी मैं सीज़र से बढ़िया से एकदम कट कर लेती हूँ कुछ इस तरीके से। और हम जितने भी स्पाइसेस हमें चाहिए, नमक, मिर्च, हल्दी, आप गरम मसाला खाते हो तो वो भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, बहुत बढ़िया आता है एकदम टेस्ट उसका भी। और लास्ट में हम डालेंगे नमक। और अब हम इसको बढ़िया से एकदम मिक्स कर लेंगे ताकि जितने भी मसाले हैं, धनिया है और हरी मिर्च है, उसका जो फ्लेवर है वो बिल्कुल अंदर तक चला जाए। पाँच मिनट रखने के बाद यहाँ पर हमने की छोटी छोटी सी टिक्की बना ली थी कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे हमने लिया एक लोहे का तवा, ये ना डोसा तवा मेरे पास रखा हुआ है, काफ़ी बड़ा है, तो इस पर एक साथ काफ़ी सारी जो टिक्की है ये आ सकती है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हमने सरसों का तेल जो हमने ऑलरेडी पका के रखा हुआ था उसको यहाँ पे मैं लगा रही हूँ ऐसे, क्योंकि इससे क्या होगा ना, टिक्कियाँ जो नीचे से जलेंगी नहीं और बहुत क्रिस्पनेस रहेगी हमारी टिक्की में और बहुत टेस्टी बनेंगी। और बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखनी है ताकि अंदर तक प्रॉपर जो हमारी टिक्की है ये सिक जाए। तो कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हो गई है हमारी टिक्की। अभी देखो कितने अच्छे से इसमें कलर है, एकदम ब्राउन हो गई है। हल्का हल्का हमें इसमें तेल लगाते रहना, देसी घी में बनाओगे ना तो और भी अमेजिंग टेस्ट आएगा। मेरे पास नहीं था तो मैंने यहाँ पे तेल से ही बना लिया। और यहाँ पे जो मेरी टिक्की है प्रॉपर सिक चुकी है जैसे कि मुझे चाहिए थी। इसमें कलर जस्टिफाई नहीं हो रहा है बट एक्चुअल में बहुत ज़्यादा टेस्टी एंड crispy लग रही थी। एंड खुशबू का तो मैं क्या ही बताऊँ, क्योंकि जो स्पाइसेस, हरा धनिया और हरी मिर्च का जो एक अलग ही ब्लास्ट हो रहा था ना इस खुशबू में, सीरियसली कोई जवाब नहीं है। अब एक प्लेट में हम ये सारी टिक्कियाँ निकाल लेंगे। नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है इसे गार्निश करने का, वो सबसे मेन पार्ट होता है। तो यहाँ पे मैंने ये टिक्की लगा ली है तीन तीन चार चार करके कुछ इस तरीके से। एंड सीरियसली मेरे मुँह में देख के भी पानी आ रहा है। और यहाँ पे ना मैंने चटनियाँ बना के रखी हुई थी, ये है मीठी इमली की चटनी और ये है हमारी दही। तो ये दही सबसे पहले हम ऐड करेंगे कुछ इस तरीके से। सच्ची में यार जब भी टिक्की चाट इन जब चीज़ों का जब नाम आता है ना, सच में यार एकदम दिन सा बन जाता है नहीं। और मेरी शाम तो आज बहुत ही यम्मी होने वाली है। तो यहाँ पे मैंने जितनी भी चटनी आती है और ऊपर से हरी मिर्च और नमक डालना तो हमारा एकदम मतलब कहते हैं ना स्ट्रीट फूड टाइप का फील देगा। <laughs> तो ये टिक्की देखे तो मुझसे रुका ही नहीं जा रहा, तो मैं जा रही हूँ जल्दी से खाने और आप जल्दी से जाओ ये वीडियो शेयर करने अपने फैमिली मेम्बर्स को, रिलेटिव्स को। Bye bye, take care.